हेलो स्रेंड्स हम करें थे पुलिटिकल थोट ओफ मनु जिन में से मनु समरीती है जो इनका सबसे इंपोर्टन लिट्रेरी वोक है उसको डिसकस कर दे थे तो लाश शेश्ट में हमने मनु समरीती की बेसिक इंफॉरमेशन है वो के और आज हम अपने इस शेश्ट में करेंगे प्रिंसिपल आइडियास ओफ मनु समरीती मनु समरीती के 12 चैप्टर है जो चैप्टर है इनमें क्या कुछ डिफाइन किया गया है तो जो बेसिक प्रिंसिपल से है वो क्या क्या है मनु कहना क्या चाते थे तो हम इसको एक हैं वो इस session में define करेंगे तो इसके बाद जो हमारे exams के लिए important question है जैसे social organization है इसको discuss करेंगे quality है इसको discuss करेंगे तो पहले हम इसकी principal ideas हैं इनको brief में करते हैं first one is nature of dharma तो हमने last session में भी किया था जो मनुसमरीती है जै किसके उपर based है धर्मा के उपर based है तो धर्म क्या है जै religion को धर्म नहीं कहते हैं जै कहते हैं कि हमको अपनी duties हैं वो duties pay करनी चाहिए वो ही दर्म है हर एक individual का अपना अपना धर्म होता है आप student level पर हो आपका अपना धर्म है family का अपना धर्म है society में रह रहे हो आपका अलग धर्म है तो जब हम अपनी अपनी धर्म को follow करते हैं तो इससे rightness सबी जगे justice increase होता है तो जिस सब की duty बनती है कि अपनी धर्म को follow किया जाए तो जिब बहुत ही important idea है मनुसमरीती का कि धर्म ही सब कुछ है धर्म के besides कुछ भी नहीं है अगर धर्म नहीं होगा तो सुसाइटी में हम इस अर्थ पर survive नहीं कर सकती है तो धर्म को तो बहुत ज़्यादा importance देती है तो वो कहते हैं जो धर्म है धर्म के बिना हमारी life नहीं चल सकती तो सबसे पहले मनु क्या डिस्कस करती है general features of धर्म के धर्म होता क्या है उसके बाद धर्म को हमको pay करना है अपनी अपनी duties वरना system के according अपनी level है जो आश्रम है उसके according के आपको pay करनी है मनु has discussed and described the duties of various person under various circumstances meaning अगर circumstances situation change होती है तो आपकी कौन सी duty बनती है इसको भी मनु ने define किया है तो मनु ने धर्म के उपर बहुत जादा length में detailed discussion की है उसकी बाद second आते है social organization जिसको हम वरना system कहते हैं जो मनु समरितिका सबसे controversial topic बन चाता है तो वरना system क्या है या ऐसे तो अगर हम वरना system की बात करते हैं जो मनु समरिति में वरना define किया गया है वरन का meaning होता है according to your occupation काम को वो वरन system कहते हैं लेकिन time के साथ वरना system को हमने काफ system में convert कर दिया otherwise वरना का meaning क्या था कि जो person है जो जो काम करता है उसके according वो different different words में divide होता है तो चे कहते हैं जो वरना system है it describes a code of social conduct तो social conduct इसके according ही चलता है तो चे कहा है which is based होनदा वरना system वो कहते हैं वरना system है वो optional नहीं है कि आप नहीं मानते वरना system को आप जब society में रह रहे हों वरना system को accept करना ही पड़ेगा जे आपके obligation बन जाती है तो उस time उनोंने ब्रामन, शत्री, व्याशे और शुद्रा चार वरन्स हैं इन में पूरी society को divide किया है जिसको पढ़ने का शोंक है जो learned person है वो ब्रामन बन जाएगा जिसकी बुजाओं में बल है जो लडने की हमेशा त्यार रहता है अपनी country को protect कर पाएगा वो शत्री में आ जाता है व्याशे जो trade करने में interested होता है और जो इन तीनों में किसे भी कामें interested नहीं है वो इनकी सीवा करते है वो शुद्र कहलाता है इस तरह उनोंने वर्ना सिस्टम occupation के according ही बताया था कि जिस चार वर्न से हैं इन में से वो सबसे ज़्यादर importance कि इसको देते हैं learned person को ब्रामन को वो कहते हैं ब्रामन ही इस society में awareness है, enlightenment है वो increase करते हैं और वो कहते हैं, he emphasized that awareness system was not optional, जे optional नहीं है, it is the integral part of the social and political setup जे society के लिए और political setup के लिए state के लिए बहुत ही ज़्यादा important है अब हम एक individual की बात करे हैं, तो जे कहते हैं कि हर एक person के life के चार आश्रम होते हैं तो जो जे आश्रम हैं, इसके according हमको काम करना चाहिए तो आश्रम का meaning क्या है, आश्रम refers to the division of our person's life एक person की life को हमने different different four parts में divide कर दिया devoted to our particular pursuit of our life meaning आपके चार पार्ट कर दिया और बताया गया कि आपके जी चार आश्रम हैं इन आश्रम में आपको कौन-कौन सी duties हैं, वो पेई करनी है तो सबसे पहला आश्रम क्या होता है? बरहम चारे आश्रम जब हम birth लेते हैं, birth से लेकर पहले 25 years है बरहम चारे आश्रम होता है जैसे अब student हो, studentship है, जिक इसमें आती है बरहम चारे आश्रम में आती है जिसमें हम अपनी knowledge को expand करती है physically and mentally अपनी knowledge को increase कर रहे हैं प्रमचारे आश्रम उसके बाद घरस्त आश्रम जिसमें हमारी मियारिस होती है बच्ची होती है productive इस मानी जाती है तो घरस्ती आश्रम माना जाता है उसके बाद one breast meaning अब आपको one में जाने है गरस्ती से मौमाया छोड़ कर आपको इन से चीजों को one में जाने के लिए त्यारी करनी है आपको मौमाया को छोड़ने है उसके बाद सन्या साथ है जिसमें आपको salvation परमात्मा को परापती करने के लिए तप करने है तो हमारी life के जह चार आश्रम है इसको उन्होंने division की है उसके बाद fourth concept आते है basic property of the nature of things जै कहते हैं कि society में जो भी persons है इनकी basic property क्या है उनके गुन्स है तो three types के गुन है उन्होंने define किये गे है गुन क्या है it represents the level of virtue meaning आप में कौन से गुन है गुन हिंदी वाला जिसको हम English में virtue कहते है meaning आपकी qualities तो आपकी qualities भी होनी चाहिए तो जो आपकी qualities है वो भी three types की होती है जो person को superior बनाती है और inferior बनाती है तो जे गुन्स है जे inherent quality of the person होती है जे आपको social organization से नहीं मिलती है तो हो सकते है जो ब्रामन है उसमें सबसे low level के गुन हो और हो सकते है जो शुद्र हो उसमें high level के गुन हो तो जो गुन है three types के गुन है वो define के है सात्तव, Rajas and Thomas सात्तव और सात्तवी गुन है इसको top level के गुन बताए गए है तो इस गुन में हम क्या करते है हम पूरी तरह से peace harmonious love ship है इसको increase करते है पूरी तरह peace create होती है Rajas middle level के गुन बताए गए है जिसमें हम selfish हो सकते है Thomas में जिसे हम चंडाल के काम कहते हैं तो वो गुन Thomas में होते है तो जो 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 गुन है हर एक person की अपनी inherent quality होती है तो वो थ्री गुन्स को भी define करते है After that institution of marriage वो कहते हैं social organization में marriage system है जे बहुत ही important है मनु ने तो marriage को detail में discuss किया है तो उन्होंने चेवी बताया है कि marriage की right is कौनसी होनी चाहिए वो कहते हैं जैसे ब्रहमचार्य अश्रम है जिसमें आप क्या हो student हो studentship खत्म होने के बाद क्या करते हो आप गरस आश्रम में जाते हो जे ही क्या है आपकी marriage की ace ही मानी जाती है तो marriage में उन्होंने eight types की marriage को define किया है तो वहाँ पर verna system भी था वो कहते हैं अगर हमारी marriage equal verna में होती है जिस सबसे best माना जाते है लेकिन equal verna में नहीं होती है तो वो उसको prohibited करते हैं तो वो eight types की marriage हैं इसको define करते हैं husband की wife की care duties हैं वो define करते हैं हर एक चीज़ को aspect को पूरी details से define करते हैं तो institution of marriage है जो हमारा basic एक property बन जाती है अगर हम पूरी society को run करना जाती है इसको define किया है after that rules for the householders अब हम गरस्त आश्रम में हैं तो हमारा house है पूरी society को चलाना है प्याले श्टिडवाद कहां से होती है हमारी family से होती है तो आपके household की rules क्या है कैसे functions है वो भी इन्होंनी बहुत details से describe किये है मनु आश्र डिस्क्राइब the rules of गरस्त आश्रम of a forwardness मेनिंग क्या बना हर एक वर्न के गरस्त आश्रम के rules कैसे होने चाहिए वो define किया गया है जो थोड़े से controversy भी होती है क्योंकि जो गरस्त आश्रम है इसमें woman को कई बर inferior भी बताया गया है जिसमें जे कहा गया है woman को सबसे बाद में खाना खाना चाहिए उसको गर से निकलने के मनाही बताई जाती है और उसके regarding जे भी कहा जाता है कि अगर कोई unknown person आपके गर में आता है उससे बात ने करनी है इस तरह कुछ rules हैं वो बताए भी गई है हो सकते हैं जो rules इन्होंने बताए है practically सही हो क्योंकि उस time की situation जो define करती है उसके according हो सकते है वो rules fit बैठ रहे हो तो वरना सिस्टम में household के rules define के गए है उन्होंने जे भी बताया है कौन से act हैं जो आपको नहीं करने है prohibited हैं forbidden concepts हैं उसको मना किया गया है और उन्होंने प्रेज किसकी की है arms की meaning अगर आप दान पुन करते हो कोई गरीब है अगर आपके पस खाना है आप उसको भी दियना चाहिए तो इस तरह इन चीज़ों की प्रेज भी की है तो उन्होंने rules for the householders जी define किया है next is four major social institutions उन्होंने अपने ट्रेज़ चैप्टर में four major social institutions है वो define की है प्रेला institution क्या है education सबको education का right है जिनको interest है उनको क्या करना चाहिए वो ही ब्रामन बनती है जैसे हम plateau की बात करते है western thought में plateau भी क्या करते है तो जब भी education system है इसमें सभी बच्चों को collective बिठाना चाहिए तो उसको education देनी चाहिए जिससे हमको पता चल जाता है कि बच्चे का interest क्या है तो उन्होंने उसे function के according की आगे society को divide किया है तो इसी तरह हमारा जो मनुस्तमरीती में define है वो वे social organization है education है education के बाद family आती है family के बाद state है और उसके बाद religion है तो जिसको हर एक person को follow करना चाहिए तो उन्होंने इसमें सी कहा के है rules of teaching and study है जो हम education में लेते है वो सबसे important है वो तक भी इन्होंने define किये है एक guru है guru को study करानी है तो उसके लिए उसके क्या rule है अगर एक student है student को कैसे रहना है student में ब्रहमचारे आश्रम में रहकर कौन सी लोग follow करने है वो भी define किये गई है और उसके बाद इन्मी से जो learned person है मेंनिग आप इसको ब्रहामन कह सकते हो सबसे ज़्यादा importance वो किसको देते है ब्रहामन को देते है जो ब्रहामनल पीरिड है जो इनके अगर्डिंग ब्रहामन इसम है जिस सबसे important है हम इसको भी बाद में डिटेल में discuss करेंगे next is the legal system तो जो लोग का system है इसके regarding तो जो मनु है बहुत ज़्यादा define करते है more than 1000 श्लोक्स है वो श्लोक्स किसी साथ related है लोग के साथ ही related है तो मनु ने बहुत ज़्यादा श्लोक्स है लोग में दी है तो मनु क्या emphasize करते है need for fear justice कहते सुसाइटी में fear justice होनी चाहिए जो भी need है उनको cheaper and quickly नयाई मिलना चाहिए तो नयाई को बहुत importance देती है even कि जो crime punishment है इसका code of punishment define करती है वो जे भी कहते है different different person को different different punishment दे जाए जो आगे controversy का course बन जाती है more than provide for different punishments for different awareness for the same crime अगर same crime one system में अगर किसी शोतर ने किया है उसको ज़्यादा punishment दी जाती थी एक ब्रामन ने किया है उसको कम punishment दी जाती थी एक ब्रामन को कभी भी death sentence नहीं दी जाती थी उनको जे कहा जाता था अगर एक ब्रामन है अगर उसका सिर्मन वादिया जाए जे उसके लिए सबसे ज़्यादा शर्म के बाद है वो society में अपना मुख इसको नहीं दिखा पाएगा उसके लिए चे death sentence से भी बड़ी punishment है अगर हम और ज़्यादा बड़ी सरजा देना चाते हैं तो उसको देश निकाला दे दिया जाता था तो जे punishment define की गई है तो हर एक word के according की different different punishment से define की गई है उसके बाद next है functions of the state and the king वो कहते हैं king and state के बहुत जादा functions है और हर एक person को अपनी अपनी काम करने चाहिए जो king है king should behave like a father towards all subjects जो भी state भी जितने भी important aspect है हर एक aspect से वो अच्छे से काम करे एक father की तरह treat करना चाहिए वो चाते हैं एक राजा की duty बनती है कि अपनी देश में safety है, security है उसको promote करे, low and order को maintain करे food adaptation है, उसको prevent करे trade को promote करे, लोगों में खुशाली, prosperity increase हो ऐसी काम करना राजा की duty बनती है then social welfare and development मनु है, मनु social welfare को और development को भी importance देते है मनु कहते है, एक राजा की kingdom में women and children को protect किया जाना चाहिए जह एक king की duty भी बन जाती है और social welfare भी बन जाता है इसके according ही, जो oldest person है उनकी भी protection की responsibility किसकी होनी चाहिए state की होनी चाहिए science of isthriden, woman को protect करने के लिए isthriden, इसका meaning कहा है, जब एक lady की marriage होती है उसकी जो property होती है उस property को isthriden कहा जाता है जिसको हम आज के time में pin money भी कहते है एक lady के पास pin money होती है जिसको हमारा low in valid मानता है तो वो woman के isthriden है इसके protection के भी बात करते है and वो कहते है development के लिए welfare के लिए जो well है, पानी पीने के लिए roads है, इनको construct करना चाहिए protection from thieves and robbers है इनसे protection देना भी राजा का ही duty बनती है trade and agriculture sector को promote करना भी राजा की ही duty है social welfare and prosperity के लिए काम करने चाहिए और उसके बाद प्रोस of penitinence तो penitinence का meaning क्या हो गया meaning अगर आपने कोई crime किया है उसके बाद आपको पश्टावा है penitinence उसके रूल बे बताए गई है जैसे हमको जब हम गुस्सी में होते है जै फिर हमें नहीं पता पुरी तरह हम समझ नहीं होती है ना समझी में हम बहुत ज़्यादा गलतियां कर जाते है लेकिन हो सकते है लेटर इस में कुछ सालों बाद आपको अपनी गलती का पश्टावा हो तो पश्टावा के जो rules है वो वे उन्हेंने define किये गए है description of vices आपके क्या-क्या अब गुन है और उसके लिए आपको कैसी पश्टावा है पश्टावा के rule क्या है पैनिटिस कैसी मिल सकती है वो define किया गया है ते पैनिटिस for animal slaughtering and destruction of vegetation meaning अगर हम animals को मारते हैं जो किसी के farm में vegetable लगी हुई है उनके जो फल सबजियां अनाच है उनको disrupt करते हैं उसके बाद आपको पश्टावा होते है पैनिटिस हैं उसके rules define किये गए है पैनिटिस for debauchery meaning अगर आप कुछ गल्द काम करे हो theft करे हो जाए लेडी के साथ woman rape करे हो इसके regarding भी आपको punishment आपको खुद ही पश्टावा है इसके rules भी define किये गए है बहुन चाते हैं तो आज हमने इस session में उनकी basic principles को discuss किया next session में हम social organization जिसको हम वहना system कहते हैं वो discuss करेंगी अगर आपको कोई प्यार है तो post it in comment box and video चलिए तो please like and share with your friends thank you so much and have a nice day झाल